सो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप लोगों का जो एयरफोर्स एग्जाम है जो कि अभी पोस्टपोन चल रहा है वो कब तक शेड्यूल हो सकता है, क्योंकि बहुत नोटिस वायरल हो रहे हैं, बहुत टीचर्स आपको बहुत सारी डेट्स बता रहे हैं कि इस डेट को हो सकता है, उस डेट को हो सकता है। तो हम लोग आज पूरा विद फैक्ट्स डिस्कस करेंगे कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब तक शेड्यूल हो सकता है। और मुझे पता है कि आप में से बहुत लोग मुझसे गुस्सा भी हैं क्योंकि मैंने बहुत दिनों से कोई वीडियो नहीं डाला है। मेरे पास रेगुलर मेल्स, कमेंट सब कुछ आने के बावजूद भी मैं वीडियो नहीं डाल पाया, तो उसका रीज़न भी मैं बताऊंगा। और आप लोगों के लिए आगे क्या बहुत बड़ा, जो कि मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था, जो कि मैंने पी एस एल का रिगार्डिंग एक वीडियो डाला था, आपको पता है, तो उसमें मैंने ये चीज़ आपको बताया था और थोड़ा सा हिंट दिया था, उसके रिगार्डिंग मैं आपको बताऊँगा। और सबसे पहले सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशन जिनका पी एस एल में नाम आया है और जिन्होंने इस चैनल से या फिर कहीं से भी पढ़ाई की है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मेल्स आए कि सर thank you, आपकी वजह से हमारा सिलेक्शन हुआ। तो मैं वो तो वीडियो नहीं बना सका कि किस कितने बच्चों का हुआ, लेकिन बहुत सारे बच्चों के मेल्स और कमेंट्स पड़े थे, लेकिन मेरा मुझे इतना टाइम नहीं था कि मैं सबको रिप्लाई कर सकूं पर्सनली या फिर उस पर वीडियो बना सकूं। लेकिन अभी मैं आपको बता दूं, बस इतना मैं बोलना चाहता हूं कि अभी मैं आपको रेगुलरली वीडियोस देने वाला हूं कि ये बात आपने भी नोटिस किया होगा कि जब भी आपका एग्ज़ाम रहता है मैं आपके साथ रहता हूं, और अभी तक वीडियोस क्यों नहीं आई ये अभी अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि आप लोगों का एयरफोर्स एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। तो आपको पता है कि मैंने काफ़ी दिनों पहले, यानी कि मुझे तो लगता है कि एक दो महीने हो गए होंगे, यानी कि सबसे पहले मैंने आपको ये चीज़ के रिगार्डिंग बताया था जब एक नोटिस वायरल हुआ था कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है जुलाई में हो सकता है। आपको याद होगा, ये मैंने एक नोटिस वायरल हुआ था जिसमें कि ये सी डैक की तरफ से ऐसा कुछ लिखा हुआ था और एग्ज़ाम डेट जो थी वो थर्टीन टू ऐसे नाइनटीन जुलाई लिखी हुई थी। तो मैंने आपको बताया था कि जुलाई में एग्ज़ाम आप लोगों का अगर होता है तो सबसे पहले जुलाई से पहले तो नहीं होगा, अगर होगा तो आप लोगों का एग्ज़ाम जुलाई में होगा। अब बहुत सारे टीचर्स ने आपको ये भी बताया कि मुझे पता है कि जुलाई में एग्ज़ाम होगा, और बहुत सारे बच्चों ने इसी के रिगार्डिंग पूछा था कि सर क्या जुलाई में हमारा एग्ज़ाम हो सकता है। तो देखिए जुलाई में होने के कितने परसेंट चांसेस हैं और वो मैं किस बेसिस पे बोल रहा हूँ वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। आपको पता है एक चीज़ को हमें ये नोटिस करना पड़ेगा कि जो कोविड के केसेस हैं वो घट रहे हैं, ना सिर्फ घट रहे हैं बल्कि ड्रास्टिकली घट रहे हैं। अगर आप इसको गूगल करके देखेंगे तो कुछ यूँ ऐसा कुछ इसका चार्ट बन रहा है, यानी कि बहुत शार्प राइज हुआ था कोविड का और बहुत ही शार्प डिक्लाइन भी हो रहा है कोविड का। इस इसको देखते हुए सिर्फ ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हाँ एग्ज़ाम जल्द ही शेड्यूल हो सकता है और हाँ जुलाई में एग्ज़ाम हो सकता है। ये जो ग्राफ है ये हमें बता रहा है, ठीक है, एग्ज़ाम हो सकता है। और क्योंकि आपको पता है कि एयरफोर्स कोशिश करता है कि एक ईयर में वो दो इनटेक्स करवा ले, तो इस वजह से वो पूरी कोशिश करेगा कि जल्द से जल्द वो एग्ज़ाम करवाए और जुलाई में जो है आप लोगों का एग्ज़ाम जो है शेड्यूल हो सकता है। क्यों? क्योंकि पहले भी हमने देखा कि जो नोटिस वायरल हुए थे, अब देखिए नोटिस वायरल हुए थे पहले भी और वो सच भी हुए थे। हो सकता है कि ये भी नोटिस सच्चा ही हो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ये हो जाए। क्यों? क्योंकि उसका भी मैं रीज़न बताता हूँ कि जुलाई में, अभी ये मैंने आपको बताया कि जुलाई में क्यों हो सकता है, अब मैं आपको बताता हूँ कि जुलाई में क्यों नहीं हो सकता है एक तरह से, ठीक है। तो नहीं होने का रीज़न ये हो सकता है, मैं आपको बताता हूँ कि अभी तो मैं आपको बता रहा हूँ कि हो सकता है और क्यों नहीं हो सकता, और फाइनली मैं आपको बताऊँगा कि क्या मेरा इसमें कंक्लूजन है।
तो नहीं होने के रीज़न्स मुझे ये लग रहे हैं क्योंकि बस मुझे यही डाउट है कि क्योंकि अभी तक किसी भी एग्ज़ाम की डेट्स नहीं आई हैं। जो भी अभी बहुत सारे एग्ज़ाम पोस्टपोन चल रहे हैं और जो भी एग्ज़ाम अभी शेड्यूल भी हैं जैसे जून में, तो वो पोस्टपोन ही हो रहे हैं, बजाय कि वो एग्ज़ाम कंडक्ट होने के बजाय वो पोस्टपोन ही हो रहे हैं विद फर्दर डेट्स, और किसी भी एग्ज़ाम के भी कोई डेट्स नहीं आई हैं। तो ये इशारा करती हैं कि ऐसा पहले तो नहीं देखा गया कि एयरफोर्स किसी नारियल फोड़े एग्ज़ाम करवाने के लिए, यानी कि पिछले अभी जो लॉकडाउन हुआ था ऐसा नहीं रहा था उसमें कि सबसे पहले एयरफोर्स ने जो है शुरुआत की थी एग्ज़ाम करवाने की। आपको याद होगा कि यूपीएससी का एग्ज़ाम हुआ था अक्टूबर में, फोर्थ अक्टूबर को यूपीएससी सिविल सर्विसेज का, और आप लोगों का एयरफोर्स का एग्ज़ाम जस्ट एक महीने बाद नवंबर में, फोर्थ नवंबर से जो है शेड्यूल किया गया था, ठीक है। लेकिन इस बार आपको पता है कि इस बार फिर से यूपीएससी सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम अक्टूबर में कर दिया गया, I I think fourteen of October. लेकिन ये भी हमें नोटिस करना पड़ेगा कि जो डेट फर्दर एक्सटेंड की गई थी यूपीएससी सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम की, ये बहुत पहले ही कर दी गई थी जब कोविड अपने पीक पे था, चरम पे था। लेकिन अभी अगर आप देखें तो कोविड बहुत शार्प डिक्लाइन कर रहा है। तो ये तो मुझे नहीं लगता कि अब ये यूपीएससी सिविल सर्विसेज के बाद जाएगा, ये तो बिल्कुल भी मुझे नहीं लगता, उसके तो एकदम निल परसेंट चांसेस लगते हैं। जहाँ तक मुझे लगता है कि सबसे पहली बात तो हमें ये नोटिस करनी पड़ेगी कि सितंबर तक आप लोगों का एग्ज़ाम कैसे भी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि कोविड केसेस जिस हिसाब से डिक्लाइन कर रहे हैं और चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं, ठीक है। लेकिन हमें ये भी एक बात है यहाँ पे कि, कि, कि आप लोगों के ट्वेल्थ के जो बोर्ड एग्ज़ाम्स थे वो भी कैंसिल कर दिए गए, ठीक है, यानी कि पोस्टपोन नहीं बल्कि पूरे तरह से कैंसिल ही कर दिए गए, और यूपी बोर्ड के भी आपको बताया कि कैंसिल कर दिए गए। तो अब इन सबसे मैं एक कंक्लूजन जो आपको निकाल के बता सकता हूँ वो ये है कि जुलाई में एग्ज़ाम होने के around thirty to forty percent chances हैं, और एग्ज़ाम आपका अगस्त एंड में होने के अराउंड आप ये मान लो कि बचे हुए जितना आप लोगों का sixty to seventy percent August last में, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं सिर्फ ये इशारा एक तरह से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अब आप लोगों को अपने टॉप गियर में आने की ज़रूरत है, ठीक है। और यही कारण है कि अब मैं आप लोगों के लिए एक्टिव हो चुका हूँ और रेगुलरली आप लोगों को मोटिवेट करता रहूँगा, जो भी कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाना है मुझे वो करवाता रहूँगा। और तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि अभी तक वीडियोस क्यों नहीं आ रही थी और मैं आप लोगों के लिए क्या बड़ा प्लान कर रहा हूँ जो मैंने आपको पिछले वीडियो में हिंट दिया था, और वो एक्चुअली एक्चुअली में बहुत बड़ा है। यानी कि अगर वो जो अभी जब भी आपको मैं वो दूंगा, अगर आपने वो चीज़ कर लिया तो आप ऑलमोस्ट ये मान लीजिए कि सिलेक्शन इंश्योर्ड है आपका। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कि अभी तक वीडियोस क्यों नहीं आ रही थी, उसका रीज़न्स क्या था और मैं क्यों आप लोगों का सिलेबस ऐसा कुछ और रिवीजन नहीं करवा रहा था। तो उसके दो कारण थे। एक तो सबसे पहला कि मेरे वो पर्सनल रीजंस आपको बताया कि मुझे और भी लाइफ में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ फुलफिल करनी पड़ती हैं, तो मेरे पास टाइम बहुत कम बचता है। और दूसरा कारण ये है कि मैं उसी चीज़ को रिपीट तो करवा सकता था लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं था। कहने का मेरा मतलब ये है कि आप लोगों ने देखा होगा, इस चीज़ को ऑब्जर्व किया होगा कि टीचर्स या फिर बहुत लोगों ने लॉकडाउन के जो पहले पढ़ाया उसी चीज़ को फिर लॉकडाउन के बाद उसी चीज़ को रिपीट करवा दिया बिना किसी मॉडिफिकेशन के, ठीक है। तो उससे उसके दो, देखिए उसका फ़ायदा है, उसका बिल्कुल फ़ायदा है, उसका फ़ायदा टीचर को मिलता है। टीचर को ये है कि हाँ, क्योंकि उसका एक तरह से मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, बट क्योंकि उनका वो फुल टाइम है, उनका वो धंधा है, तो जाहिर सी बात है कि वो उसी चीज़ को रिपीट बार बार करवाएंगे, क्योंकि वो उनका वो नहीं करेंगे तो फिर और क्या करेंगे, सिंपल सी बात है। लेकिन आपको उससे उतना फ़ायदा नहीं है अगर आप, क्योंकि आप एक तरह से ये उस समान है कि आप एक चीज़ को दो बुक से पढ़ रहे हैं। तो मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि जिस भी टीचर्स पढ़ रहे हैं अच्छी बात है, लेकिन उस चीज़ को खुद से रिवाइज़ करें, खुद से प्रैक्टिस करें। सिर्फ वीडियो देख लेने से, क्वेश्चन उसके टीचर के सॉल्व कर देने से आपका उसमें बेनिफिट नहीं होने वाला है। ये थोड़े हार्ड वर्ड्स हैं बट ये रियलिटी है। यही रीज़न होता है कि देखिए ऑनलाइन एक्सेस सबके पास है। आपने दो घंटे का वीडियो देखा है, सबने दो घंटे का वो वीडियो देखा है, बट कौन खुद से सेल्फ स्टडी करता है वो मैटर करता है। यही कारण है कि मैंने अब देखिए जितने भी मैंने जीके के वीडियोज़ प्रोवाइड करवाए मोस्टली, तो उनको आप टू एक्स पे चला के उनको रिवाइज़ कर सकते हैं। उनके आपने जाहिर सी बात है नोट्स बनाए थे, पी टी एस नोट्स तो मैंने आपको दिए थे महा पी डी एफ के थ्रू, और पी टी एस के आपने जो टेस्ट सीरीज़ मैंने आपको दी थी उसके भी नोट्स बनाए थे, तो उसको आपको रेगुलरली रिवाइज़ करना था। मैं कुछ नया मटीरियल ले आता सिर्फ इस वजह से कि चलो मेरा चैनल चलता रहे, मुझे व्यूज़ मिलते रहेंगे तो थोड़ा बहुत पैसा आता रहेगा, तो हाँ बिल्कुल उससे मुझे तो फ़ायदा था, लेकिन उससे आप लोगों को कुछ फ़ायदा नहीं था। उससे आप एक तरह से कॉन्टेंट से आप डेविएट कर जाते हैं। यानी कि मैंने आपको ये पहले ही बता रखा है कि अगर मैंने जितना भी पी टी एस में दिया है और जितना भी मैंने वीडियोज़ में दिया है, अगर आपने उतना कर लिया है तो अगर जी के में आठ क्वेश्चन आते हैं, आठ नंबर का आता है, तो छः प्लस आप छः से नीचे तो गिरने का कोई चांस ही नहीं है। यानी एक तरह से मैंने आपको ये बोल दिया था कि मैंने ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट सिलेबस तो आपका हंड्रेड नाइन्टी परसेंट सिलेबस तो कवर ही कर दिया है। मतलब नाइन्टी टू अब ninety five percent, ninety five percent मान लीजिए मैंने आपका कवर ही कर दिया। फाइव परसेंट का मैं इस वजह से वो रेशियो रख रहा हूँ क्योंकि जीके में कुछ नहीं होता, कुछ पता नहीं होता कि कहाँ से वो एक क्वेश्चन उठा के रख दे, इस वजह से मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। एक तरह से मैंने आपका पूरा सिलेबस करवा दिया है। तो जब मैंने पूरा सिलेबस करवा दिया है तो मैं उसके बाहर क्यों जाऊँ? बाहर जा सकता हूँ बिल्कुल, एसएससी लेवल का पढ़ा सकता हूँ, फिर कुछ भी इधर उधर का मैं पढ़ा सकता हूँ। उससे मुझे तो मेरा चैनल तो चलता रहेगा, व्यूज़ मिलते रहेंगे, लेकिन उससे आप लोगों का कुछ फ़ायदा उतना नहीं होगा। अब इस बात को मैं यहीं पर रोकता हूँ और मैं अब आपको बताता हूँ कि आगे आप लोगों के लिए मैं क्या बड़ा प्लान कर रहा हूँ। और यही कारण है कि मैं दो तीन यही कारण है, एक तो पर्सनल रीजंस, दूसरा ये कारण और तीसरा यही था कि अब मैं आप लोगों के लिए बड़ा प्लान कर रहा था ताकि ये जो फालतू का वही उसी चीज़ को रिपीट कर करके उसी चीज़ को रिपीट कर करने से अच्छा है कि मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसा करूँ कि अब मैं आपको बताता हूँ, मैं आप लोगों के लिए प्रैक्टिस प्लान कर रहा हूँ। यानी कि आप, आप मुझे पता है कि P T S two point O की बहुत डिमांड है, बहुत ज़्यादा, तो उसी के चलते अब, अब वो P T S two point O मैं यानी कि एक दूसरा टेस्ट सीरीज़ मैं आपको एग्ज़ाम से पहले एक बार ज़रूर करवा दूँगा, ठीक है, ये आप ध्यान रखिए। और सिर्फ वही नहीं बल्कि मैं आपका इतना ज़्यादा प्रैक्टिस कराऊंगा, उसके अलावा भी पी टी एस के अलावा भी इतना ज़्यादा प्रैक्टिस कराऊंगा आप ही से कि सिलेक्शन ना होने के चांसेस एकदम नील के बराबर हो जाएंगे, क्योंकि प्रैक्टिस ऐसी कराऊंगा, आपको पता है वो वो चीज़ आपने देख लिया होगा पीटीएस में मैंने कैसे क्वेश्चंस आपको दिए थे और वैसे ही मैं आपको प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ और ऐसे ही मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा। वो आप खुद जब उस चीज़ को करेंगे तो खुद ही आप उस चीज़ का फीडबैक मुझे देंगे कि वो आप लोगों को कैसा लगा। लेकिन अभी आप में से बहुत लोगों का डाउट आ रहा हो कि सर अब इतने दिन हो गए तो अब तो दे दीजिए, आपने बोला था एक वीक का टाइम दिया था। लेकिन एक तरह से आप ये समझ सकते हैं कि मेरे भी आ, में हाथ बंधे हुए हैं एक तरह से, यानी मैं चाह के भी उस चीज़ को जल्दी नहीं ला सकता हूँ, क्योंकि कहते भी हैं कि गुड थिंग्स टेक टाइम, यानी कि अभी थोड़ा सा उसमें समय लगेगा। कितना समय लगेगा मैं आपको एग्जैक्टली बता देता हूँ, अराउंड टेन टू फिफ्टीन डेज़, ये रियलिटी है। लेकिन लेकिन क्योंकि वही मैंने कहा कि गुड थिंग्स टेक टाइम, तो इसी वजह से जब भी वो आएगा तो मैं आपको इतना उसमें प्रैक्टिस करवा दूंगा, उसमें वो वो तो जब आएगा तभी मैं आपको उसमें डीप में पूरा एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे कैसे आपको क्या मैं आपको देने वाला हूँ, क्या आपको उसमें करना है बस। लेकिन मैं सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि अगर आपने उस चीज़ को कर लिया, एग्ज़ाम तक वो कंटिन्यू रहेगा, एग्ज़ाम तक एक भी दिन मैं उस चीज़ को रुकने नहीं दूंगा, तो एग्ज़ाम तक वो कंटिन्यू रहेगा। और आप देखेंगे कि मैं आपको इतना ज़्यादा मोमेंटम बिल्डअप करवा दूंगा कि जिसका तैयारी ज़ीरो भी था, ज़ीरो भी है अभी, उसका भी मैं सिलेक्शन करवा दूंगा। बट आप थोड़ा सा वेट कीजिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप वीडियोज़ आएंगे नहीं, तब तक कुछ सब कुछ बंद पड़ा रहेगा। अब मैं कॉन्टीन्यूसली आपको मोटिवेट करता रहूँगा, क्योंकि आपको पता है कि ये थोड़ा सा जैसे मैंने बताया कि अब एग्ज़ाम जल्द होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो इस वजह से अब मैं आपको कंटेंट भी जितना भी बाकी कंटेंट है वो प्रोवाइड करूंगा, साथ ही साथ आप लोगों को रेगुलरली मोटिवेट करूंगा, आप लोगों के डाउट सॉल्व करूंगा, आप लोगों की क्वेरी सॉल्व करूंगा, जो आप में से बहुत लोग जो भटक चुके हैं, ऑफ द ट्रैक हो चुके हैं, उनको मैं ऑन द ट्रैक लाने की कोशिश करूंगा। आप लोग अपने डाउट जो हैं इसी वीडियो के कमेंट में लिख दीजिएगा, सभी लोग जिनके भी जितने भी डाउट्स हैं, और रेगुलरली अपने डाउट्स भेजते रहिए, ताकि जितने भी सभी लोगों के कुछ भी, बहुत लोगों के बहुत डाउट्स होते हैं कि सर हमारा इंग्लिश में स्कोर नहीं आ रहा है, सर हम हमारा पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, सर हमारा ये रीज़न है वो रीज़न है, सबके अपने पर्सनल यूनिक रीजंस होते हैं। तो जो भी कॉमन आप लोगों के रीजंस होंगे मैं आइडेंटिफाई करूँ कि हाँ ये सब लोगों का ऑलमोस्ट ज़्यादातर लोगों का डाउट है, तो मैं उस पर आपका ज़रूर उस क्वेरी को सॉल्व करूँगा। तो वो आप कमेंट में लिख सकते हो। बाकी फर्दर अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। क्वेश्चंस टेलीग्राम पे आपको रेगुलरली मिल रहे हैं, एक भी दिन का गैप नहीं हुआ है। ग्रुप एक्स और ग्रुप वाई दोनों के लिए मैं दोनों Telegram Channels का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप उन चैनल्स को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे प्रैक्टिस डेली बेसिस पे होती है, तो उसको आप मिस आउट नहीं कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चंस आते हैं और हज़ारों, तकरीबन दस हज़ार से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स उसमें डेली हिस्सा लेते हैं। ठीक है, तो मैं इन्हीं वर्ड्स के साथ इस वीडियो को एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग मुझसे थोड़ा सा उतना नाराज़ नहीं होंगे। अपने डाउट्स कमेंट में लिख दीजिएगा, कुछ जो भी हों, और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करके इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा लोगों को ये रिकमेंड हो, सिंपल। तो धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।